अलो फ्रेंड्स मैं सुबोजीत मेरे यूट्यूब चैनल पर आपको स्वागत करता हूँ इस लिंक से आप मेरे यूट्यूब चैनल पर आ सकते हैं और चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो की जानकर ये अगर आप चाहते हैं कि आपको सबसे पहले मिले तो आप यहां से सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए यह बिल्कुल फ्री सब्सक्राइब बटन है आप मेरे सब फेस्बूक में भी कनेक्ट हो सकते हैं फेस्बूक पर कनेक्ट होने के लिए इस लिंक को अपके एड्रेस बार में टाइप कीजिए और यहां से लाइक बटन पर फिक्स करेंगे और कुछ इस तरह की प्रॉब्लेम देखिए इसे जो वेबसाइट मतलब यह जो वेबसाइट मतलब Google का जो वेबसाइट है इस वेबसाइट को लेकर एक सब्सक्राइट का प्रॉब्लेम यह और क्यों धरियर करता है मैं बहुत ही सौट में आप लोग को बोलना चाहूंगा कि इस तरह की problem तब ही arise होता है कि अगर आपका system का जो date and time है वो अगर सही नहीं रहता है तो तब ही आप लोग को इस तरह की problem arise करता है जैसे कि यहां पर चलिए फिर से मैं Google का page open करता हूँ तो देखिए यहां पर फिर से बोई certificate देखिए यहां पर लिखा है इस security certificate presented by this website has expired और is not yet valid लेकिन Google का certificate तो valid है लेकिन यहां पर देखिए date and time तो सही सही नहीं है आज का डेट है December 2016 है लेकिन यहां पर देखिए December 1990 दिखा रहा है और अभी तो PM नहीं है तो चलिए इसे fix करते पहले तो time को सही करते ताइम को सही करने के लिए यहां पर क्लिक किजिए फिर change date and time settings यहां पर क्लिक करने के बाद internet time पर यहां से हम online पर internet over internet हम इस time को fix करेंगे यहां तो इसके लिए कोई भी web server आप चूस कीजिए नदब time server sorry कोई भी time server को आप यहां से चूस कीजिए जैसे कि times.windows.com फिर यहां से update now अभी देखिए एन error record लेकिन time successfully synced हो गया है फिर यहां से okay कीजिए देखिए change हो गया अभी जो date है आज का जो date है वो है उन्तिस तारीक है और time है 9.51 a.m. अब यहां से okay कीजिए फिर यह जो page में जो error आ रहा था इस page को reload कीजिए refresh देखिए कोई certificate issue नहीं हुआ दूसरे tab लेकर खुलते है Google को देखिए यहां पर कोई certificate expired issue नहीं आया page successfully full open हो गया तो friends आज के session में हमने एक problem को fix किया कि अगर कोई आपके page में वह page related कोई certificate issue होता है तो उसे कैसे easily fix करते date and time change करते हुए ठीक है तो आज के session में इतना ही friends thanks for listening